मुझे क्या करना है? सब हम बड़े खुरूस, बड़े अदब और बड़ी विन्यमरता से आप से गुजारिश करते हैं कि आप हमें अपने विचारूं, अपनी भावना हूं और अपने शब्दों का आशिरवाद दें मानिन्य प्रधान मंतरी शिरी नरेंद्र जी मोधी जम्मु कश्वीर के लेटेन गवर्नर स्रिमान मनोच छिना जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी डॉक्टर जीतेंद्र सींजी साउसद में मेरे साथी इसी धर्ती के संतान गुलाम अली जी और जम्मु कश्वीर के मेरे प्यारे भाई और बहनो धर्ती के स्वर्ग पर आने का ये ऐसाथ ये अनुभूती सब्दों से परे है प्रकृती का ये अनुपम स्वरूप ये हवा ये वादिया ये वातावरा और उसके साथ आप कश्वीरी भाई बहनों का इतना साहरा प्यार और मुझे बता रहा है थे गवर्णर आपके स्ट्रेडियम के बार भी जम्मु कश्वीर के सभी लोग मुझूद है दो सो पिचासी ब्लॉकों से भी करीब एक लाख लोग टेक्नलोजी के जरिये जुड़े हुए हैं मैं जम्मु कश्वीर के अवाम का आज रिजय से अभिनंदन करता हूं ये वो नया जम्मु कश्वीर है जिसका इंतजार हम सभी को कई दसकों से था ये वो नया जम्मु कश्मीर है जिसके लिए डॉक्टर शामा प्रशाज मुकर जी ने बलिदान दिया था इस नए जम्मु कश्मीर की आखों में वविश्य की चमक है इस नए जम्मु कश्मीर के इरादों में चुनोतियों को पार करने का होस्ला है आपके इन मुश्कराते चहरे देश देख रहा है और आज एट सो चालीस करोड देश्वासी सुकून महसूस कर रहे हैं साथ्यों अभी मनोज सिनाजी का भाषन हम सब ने सुना उन्हान इतनी बड़िया तरीके से बातों को रखा विकास की बातों के तेरी विस्तार से समझाया शायन उनके भाषन के बार किसी के भाषन की जरूरत नहीं थी लेकिन आपका प्यार आप कितनी बड़ी तादाद में हाना लाखों लोगों का जूड़ना आपके इस प्यार से मैं जितना खोस हूँ उतना ही कुतज्य भी हूँ मोदी प्यार के इस कर्ज को चुकाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा और मैं 2014 के बाद जब भी आया मैंने यही कहाँ मैं ये महनत आपका दिल जितने के लिए कर रहा हूँ और मैं दिनों दिन देख रहा हूँ कि मैं आपका दिल जितने की दिसा में सही दिसा में जा रहा हूँ आपका दिल मैं जित पाया हूँ और जादा जितने की कोशिश में जारी रहेगी और ये मोदी की गारंटी है मोदी सूज गारंटी और आप जानते हैं मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों अभी कुछ समय पहले ही मैं जंबू आया था वहाँ मैंने 32,000 करोड 32,000 करोड रुपे के इंफ्रास्टर्टर और एजुकेशन से जुड़े प्रोजेस का सुभारम किया था और आज इतने कम अंत्राल में ही आप सब के बीच मुझे स्रीनगर आने करके आप सब से मिलने का आउसर मिला है आज मुझे यहां तूरिजम और विकास से जुड़ी कई परियोजनाओं के सिलान्यास और लोकारपन का सौभा कि बिला है किसानों के लिए क्रिशिक शेत्र से जुड़ी योजना भी समर्पित की गई है एक हजार युवाओं को सरकारी नोकरी के नियुक्ति पत्र भी दिये गए हैं विकास की शक्ति परियटन की संभावनाएं किसानों का सामर्थ और जम्मु कश्मीर के युवाओं का नेत्रूत्वा विक्सित जम्मु कश्मीर के निर्मार का रास्ता यहीं से निकलने वाला है जम्मु कश्मीर केवल एक छेत्र नहीं है यह जम्मु कश्मीर भारत का मस्तक है और उंचा उठा मस्तक ही विकास और सम्मान का प्रतीख होता है इसलिए विक्सीद जम्मु कश्मीर विक्सीद भारत की प्रात्मिक्ता है साथियों एक जमाना था जब देश में जो कानून लागू होते थे वो जम्मु कश्मीर में नहीं लागू हो पाते थे एक जमाना था जब गरीब कल्यान की योजनाएं पूरे देश में लागू होती थी लेकिन जम्मु कश्मीर के मेरे भाई बेन उनका लाब उनको नहीं मिलता था और अब देखिए वक्तने कैसे करवट बदली है आज यहां स्री नगर से आपके साथ ही पूरे भारत के लिए भी योजनाओ का आरंब हुआ है आज स्री नगर जम्मु कश्मीर ही नहीं पूरे देश के लिए परियतन की नई पहल कर रहा है इसलिए जम्मु कश्मीर के अलावा देश के पचांस से जादा और शहरों से भी हमारे साथ लोग अभी जुड़े हुए है देश भी आज स्री नगर से जुड़ा हुआ है आज यहां से स्वदेश दर्शन योजना के तहट छे परियोजनाएं देश को समर्पित की गई है इसके अलावा स्वदेश दर्शन इसकीम के अगले चरन का भी शुबारम हुआ है इसके तहट भी जम्मू कश्वी समेट देश के अन्य स्थानों के लिए करीब तीस परियोजनाओं की शुरुवात की गई है आज प्रसाद योजना के तहट तीन परियोजनाओं का लोकारपन हुआ है चवदा और परियोजनाओं को भी लॉंच किया गया है पवित्र हजरत बल दरगा में लोगों की सहुलियत के लिए जो विकास कारिये हो रहे थे वो भी पूरे हो चुके है सरकार ने 40 से जादा ऐसी जगवों की पहचान भी की है जिने अगले दो वर्ष में टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर विक्सित किया जाएगा आज देखो अपना देश पीपल्स चोईस अभ्यान भी लॉंच किया गया है इससे एक बहुत बड़ा अनूठा अभ्यान है देश के लोग आनलाइन जाकर बताएंगे कि यह देखने जैसी जगाह है और उसमें जो टॉप पर आएंगे उनके लिए सरकार पसंदिदा लोगों की चोईस वाला स्थान के रुप में उसका परेटर नसल के रुप में विकास करेगी यह जन भागिदारी से निरे होगा आज से प्रवासी भारतियों को जो दुनिया में रहते हैं न क्योंकि मेरा उनसे आग रहे हैं कि आप डॉलर पाउंड लाओ या ना लाओ लेकिन कम से कम पांच से परिवार जो नो बिल भारती हैं उनको हिंदुतान देखने के लिए भे चलो इंडिया अभ्यान शुरू हो रहा है इस अभ्यान के तहट चलो इंडिया वेबसाइट के द्वारा दूसरे डेशों में रहने वाले लोगों को भारत आने के लिए प्रेरित किया जाएगा इंदियो जनाओ और अभ्यानों का बहुत बड़ा लाब जम्मू कश्मीर के आप लोगों को मिलना ही मिलना है और मैं तो आपको मालू में एक और मसक्तल के काम कर रहा हूं मैं जो ऑब टूरिस इंडिया के भी निकलते हैं न उनको कहता हूँ आप जाएए लेकिन एक कम मेरा भी करिए और मेरा क्या काम है मैं उनको कहता हूं कि आप यात्रा का जो टोटल बजेट होगा उस मैंसे कम से कम 5-10 परसंट बजेट आप जहां जाते हैं वहां से लोकल कोईन कोई चीजें खरीदे ताकि वहां के लोगों को आए हो उनका रोजगार बढ़े और तभी तुरियम बढ़ता है सिर्फ आये देखे चलेगे नहीं चलेगा आपको 5 परसंट 10 परसंट कुछ खरीदना चे आज मैंने भी खरीदा सीनगर आये बढ़ी अचित देखी मन कर गया मैंने भी ले लिया और इसलिए मैं इसके साथ एकोनोमी का बड़ा मजबूत बनाना चाहता हूँ साथियों इन योजनाओं से यहां परियटन उद्योगों का भी विकास होगा रोजगार के नए आफसर होंगे मैं जम्मू कश्मीर के मेरे भाई बेहनों को इन विकास कारियों के लिए बढ़ाई देता हूँ और अब मैं एक नएक शेतर के लिए आपको आवान करता हूँ जैसे फिल्म सुटिंग के लिए यह छेतर बड़ा पसंदिदा छेतर रहा है अब मेरा मिज़ा मिशन है वेड इन इंडिया शादी हिंदुस्तान में करो हिंदुस्तान के बाहर जो शादी करने के लिए अना अप्षाना आप रूपिय डॉलर खर्च करके लोग आते हैं जी नहीं वेड इन इंडिया अब कश्वीर और जमूर के लोग हमारे स्रीनगर के लोग अब हमें बेडि इन इंडिया के लिए लोगों को शादी के लिए हाने का मन कर जाए और यहां के पर बुकिंग करें यहां तिन दिन चार दिन बारात लेकर करें धुम धाम से घर्चा करें यहां के लोगों को दे रहा हूं और साथियों जब इरादे नेक हो संगल्प को सिद्ध करने का जज़बा हो तो फिर नतीजे भी मिलते हैं पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे यहां जम्मु कश्मीर में जी ट्वेंटी का शांदार आयोजन हुआ कभी लोग कहते थे जम्मु कश्मीर में कौन परियटरन के लिए जायेगा आज यहां जम्मु कश्मीर में परियटरन के सारे रिकॉर्ड टूट रहे हैं अकेले 2023 में ही दो करोड से जादा परियटर यहां आये हैं पिछले दस वर्सों में अमरनात यात्रा में सबसे ज़्यादा यात्री शामिल हुए हैं बैश्णो देवी में सद्धालू रिकॉर्ड संख्या में दर्सन कर रहे हैं विदेशी टुरिस्टों की संख्या भी पहले से डाई गुना बड़ी हैं अब बड़े बड़े स्टार भी सेलिपरिटी भी विदेशी महमान भी कषबीर में आय विना जाते नहीं हैं वायदियों में गुमने आते हैं या वीडियो बनाते हैं रील बनाते हैं और वायरल हो रही हैं साथ यह जम्मू कश्मीर में परियटन के साथ ही कुरुशी और कुरुशी उत्पादों की बहुत बड़ी ताकत है जम्मू कश्मीर की केसर जम्मू कश्मीर के सेव जम्मू कश् जम्हुकेश्मेरी अपने आप में इतना ही बड़ा इस अब क dob beni कास कारकम से यह श्यत्र और मजबूत होगा कुआट ऑज़ार करोड रुपिये के इस कारकम से अगलेक पांच वर्षों में जम्हुकेश्मेरी के क्रिसी सेक्टर में अबुद्पुर्व विकास होगा विशेश तोर पर बागवानी और पशुधन के विकास में बहुत मदद मिलेगी और अभी बेहन हमिदा से जब मैं बात कर रहा था पशुपालन को कैसी ताकद मिलने वाली है इसे रोजगार के भी हजारों नए अवसर त किसान सम्मान निदी के तोर पर सीदे बेजे हैं फलो और सब्जियों को जादा समय तक सुरक्षित रखने के लिए जम्मु कश्मीर में स्टोर एक समता भी काफी बड़ाई गई है कुद दिन पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी बंडारान स्कीम सुरू की गई है इसके तहट जम्मु कश्मीर में भी अनेकों नए गोदां बनाएंगे साथियों जम्मु कश्मीर आतेज रप्तार से विकास के मार्क पर आगे बढ़ रहा है यहां के लोगों को एक नहीं बल्कि दो-दो एम्स की सुविधा मिलने जा रही है एम्स जम्मु का उद्गाटन हो चुका है और एम्स कश्मीर पर तेजी से काम चल रहा है साथ नए मेडिकल कॉलेज दो बड़े कैंसर अस्पतार सापित किये गए हैं आयाइटी और आयाइम जैसे आधुनिक सिक्षा संस्तान भी बने हैं जम्मु कश्मीर में दो बंदे भारत ट्रेने भी चल रही है स्रीनगर से संगलदान और संगलदान से बारा मुला के लिए ट्रेन सेवा सुरू हो चुकी है कनेक्टिविटी के विस्तार से जम्मु कश्मीर में आर्थिक गतिविद्या तेज हुई है जम्मु और स्रीनगर को स्मार्ट सिटी मनाने के लिए इंफ्रास्ट्रेक्टर के नए प्रोजेक्ट भी लाए जा रहे हैं आप देखिएगा आने वाले समय में जम्मु कश्मीर की सक्षे स्टोरी पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा आकर्शन का केंद्र बनेगा और आपने जरूर देखा होगा रेडियो पर सुना होगा मैं अपने मन की बात कारकम में जम्मु कश्मीर की उपलब्दियों के बारे में हर बार मोका ले लेता हूँ कुछ नो कुछ कहने का यहां साप सभाई के अभ्यान यहां का हस्त सिल्प यहां की कारी गरी इन पर मैं मन की बात में लगातार बात करता एक बार मैंने नदुरू के बारे में कमल ककड़ी के बारे में मन की बात में बहुत विस्तार जे बताया था यहां की जीलों में जगर जगर कमल देखने को मिलते हैं 50 साल पहले बने जम्मू कश् inflam क्रिकेटेश रशेतन के लोगों में भी कमल है यह सुकत सयोग है या कुदुरत का कोई शारा कि मीज़ेपी का चिन भी कमल है और कमल के साथ तो जम्मू कश्मिर का गहरा दाता है जम्मू कश्मिर के युवाओं को हर ख्षेतर में आगे बढ़ाने के लिए हमारी सरकार लगातार काम कर रही है युवाओं के स्किल डेवलप्मेंट से लेकर स्पोर्ट्स तक में नए अवसर बनाए जा रहे हैं आज जम्मू कश्मिर के हर जीले में आदुनिक खेल सब्सक्राइब बनाई जा रही है 17 जिलो में हां मल्टी परपज इंडर स्पोर्ट हॉल बनाए गए हैं बीते वर्सों में जम्मू कश्मिर ने अनेको नेशनल स्पोर्ट्स टूर्णामेंट में मेजबानी की है अब जम्मू कश्मिर देश की सित कालिन खेल विंटर गेम्स एक राजदानी विंटर स्पोर्ट्स कैपिटल के रुपे इमरा जम्मू कश्मिर उभर रहा है हाली में हुए खेलो इंडिया विंटर गेम्स में करीब एक हजार खिलाडी देश पर जाए उन्होंने हिस्सा लिया साथिवां जम्मू कश्मिर भिकात की नई उचाईयों को क्योंकि जम्मू कश्मिर हाट खुल करके सांथ ले रहा है बंदी सोंसय आज़ादी आर्टिकल 370 हट्टे के बाद आई है दसकों तक सियासी फायदे के लिए कॉंग्रेस और उसके साथियों ने 370 के नाम पर जम्मू कश्मिर के लोगों को गुमरा किया देश को गुमरा कि 370 से फायदा जम्मू कश्मिर को था या कुछ राजनिदिक परिवार वही इसका अलाप उठा रहे थे जम्मू कश्मिर के अवाम यह सच्चाई जान चुकी है कि उनको गुमरा किया गया था कुछ परिवारों के फायदे के लिए जम्मू कश्मिर को जंजीरों में जकड दिया गया था आज 317 नहीं है इसलिए जम्मू कश्मिर के युवाओं के प्रदिवा का पूरा सम्मान हो रहा है उन्हें नए आउसर मिल रहे हैं हाज यहां सब के लिए समान अधिकार भी है समान अउसर भी है पाकिस्तान से आये स्वनमार्थी हमारे वालमी की समुदाई के भाई बैं हमारे सफाई कनुचरी भाई बैं इनको वोट देने का अधिकार सत्तर साल तक नहीं मिला वो अब मिला है वालमी की समुदाई को ऐसी केटेगेरी का लाब मिलने की वर्षो पुरानी मांग पूरी हुई है अनुसुचीत जन जातियों के लिए बिदान सबा में सीटे आरक्षित हुई है पद्दारी जन जाती पहाडीय जाती समुदाई और कोली समुदाई को अनुसुचीत जन जाती में शामिल किया गया है हमारी सरकार में पंचायत नगरपाली का और निगम नगर निगम में अन्य पिछडा वर्क को आरक्षन दिया गया परिवारवादी पार्टियों ने जम्मु कश्मीर के लोगों को दसकों तक इन अधिकारों से मच्चित रखा आज हर वर्क को उनके अधिकार लोटाए जा रहे हैं साथियों जम्मु कश्मीर में परिवारवाद और प्रस्टा अचार का एक बहुत बड़ी भुक्त भोगी रही है हमारी जेन के बैंक इस बैंक को तबहा करने में यहां की पहले की सरकारों ने कोई कोर कसर बाकी नहीं शोड़ी थी बैंक में अपने नाते रिस्तेदारों और भाई बतिजों को भरकर इन परिवारवादियों ने बैंक की कमर तोड़ दी थी मिस मनेजमेंट की वज़े से बैंक इतना घाटे में गया था कि आप सभी के हज़ज़नों करोड रुपिये डूब जाने का खतरा था कश्वीर के गरीब अदमी का पैसा था महनत कस इंसान का पैसा था आप मेरे भाई बेहनों का पैसा था वो डूबने जा रहा था जेन के बैंक को बचाने के लिए हमारी सरकार ने एक के बाद एक रिफॉर्म किया बैंक को एक हजार करोड रुपिये की मदद देना भी ताय किया जेन के बैंक में जो गलत तरीके से बरतियां हुई थी उनके खिलाब भी हमने सकत कारवाई की आज भी एंटी करप्शन ब्यूरो ऐसी हजारों बरतियों की जाच कर रही है बीते पांच साल में जम्मू कश्मीर के हजारों नव जवानों को पूरी पारदर्सिता के साथ बैंक में नोकरी मिली है सरकार के निरंतर प्रयासों से आच जेन के बैंक फिर से मजबुत हो गई है इस बैंक का मुनाभा जो डूमने वाली बैंक थी यह मोदी की गारंटी देखिए डूमने वाली बैंक थी आज उसका मुनाभा सत्रा सो करोड रुपिय तक पहुंत रहा है यह आपका पैसा है आपके हग का पैसा है मोदी तो चौकिदार बनके बैठा है पांक साल पहले बैंक का बिजनेस सबा लाग करोड रुपिय में सिमिट गया था सिरफ सबा लाग करोड अब बैंक का बिजनेस सबा दो लाग करोड रुपिय क्रॉस कर चुका है पांक साल पहले बैंक में डिपोजिट भी असी अजार करोड रुपिय से कम हो गए थे यानि लगबग अब दो गुना होने जा रहा है अब बैंक में लोगों के डिपोजिट भी सबा लाग करोड रुपिय को पार कर गए है पांच साल पहले बैंक का एन पीए 11 परसंट को भी पार कर गया था अब ये भी कम होते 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 5 परसंट के नीचे आ गया है पिछले पांच साल में जेन के बैंक के शेरों की किमत में भी करीब करीब 12 गुना वृद्धी हुई है बैंक के शेर की जो किमत 12 रुपिय तक धीर गई थी वो अब 140 रुपिय के आज पास पहुँच गई है जब इमानदार सरकार होती है नियत जनता की बलाई होती है तो हर मुश्किल से जनता को निकाला जा सकता है साथ्यों आजाती के बात जम्मु कश्वीर परिवारवादी राजनीती का सबसे प्रमुख शिकार हुआ था आद देश के विकांच से परहशान होकर जम्मु कश्वीर के विकांच से परहशान होकर परिवारबादी लोग मुझ पर व्यक्तिकत हमले कर रहे हैं यह लोग कह रहे हैं कि मोदी का कोई परिवार नहीं है लेकिन ने देश इनको करारा जवाब दे रहा है देश के लोग हर कौने में कह रहे हैं मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मोदी का परिवार मैंने जम्मू कश्वीर को भी हमेशा अपना परिवार माना है परिवार के लोग दिल में रहते हैं मन में रहते हैं इसलिए कश्वीरियों के दिल में भी यही है कि मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मोदी का परिवार मोधी अपने परिवार को इभी स्वाद दे कर जा रहा है कि जम्मू कश्मीर के विकास का अभियान किसी किमत पर नहीं रुकेगा अगले पांच वर्षों में जम्मू कश्मीर और तेजी से विकास करेगा साथ यो कुछी दिनों में अमन और इबादत का महिना रमजान शुरू होने जा रहा है मैं जम्मू कश्मीर की धर्ती से पूरे देश को इस पवित्र महिने की अग्रिम सुबकावनाए देता हूँ रमजान के महने से हर किश्य को शांती और सहुवार्त का संदेश मिले यही मेरी कामना है और मेरे साथियों यह भूमी तो आदी संकराचारिय की तपो भूमी रही है और कल महाशिवरात्री है मैं आपको भी और सभी देश वाच्यों को भी महाशिवरात्री के पावन परवकी अनेक अनेक शुबकामनाए देता हूँ मैं फिर एक बार आज की इन परियोजनाओं के लिए आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और फिर एक बार लाखों की तादाद में जम्मू कश्मीर में आप लोगों के बीच आना आपका प्यार आपका अशिरवार लेना यह मेरे लिए बहुत बढ़ा सौफ आगया है बहुत बहुत धन्यवाद कार लेट बहुत बहुत हुआ यह कार्दार आपका बहुत दो कर दो हुत है को आपका लेँरों के बहुत बहुत हुत है